अस्सलाम वालेकुम dear student, welcome to my channel Khurram technical. दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं मैं कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियोस वगैरह अपलोड करता रहता हूं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ।
Audio Jungle.
सो डियर व्यूअर्स, आज हम PowerPoint का लेसन नंबर सिक्स करने वाले हैं, जिसमें हम लोग इसका Transition tab करने वाले हैं। इससे जो इसके प्रीवियस लेक्चर थे उसमें हम लोगों ने होम, insert tab, डिज़ाइन, इन सब को वन बाय वन स्टडी किया था। आज हम इसका PowerPoint का लेसन नंबर सिक्स करने जा रहे हैं, जिसमें हम Transition tab को देखेंगे। तो बिना टाइम ज़ाया किए बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। यहाँ पे सबसे पहले हम देखते हैं Transition tab होता क्या है। Transition tab यहाँ पे आता है और यहाँ पे इसके कुछ तीन ग्रुप्स हैं, जिसमें प्रीव्यू है, यहाँ पे transition to slide and timing है। तो इन सब को वन बाय वन अप्लाई करेंगे और आपको प्ले करके भी दिखाएंगे। ये ट्रांजिशन आपको ये इतना याद रखना होगा, माइंड में रखना होगा कि ये जो ट्रांजिशन है और टाइमिंग वगैरह ये सिर्फ स्लाइड्स के लिए है। मतलब ये जो डॉक्यूमेंट स्लाइड है इसके ऊपर होता है, यानी ये जो आप इसको पेज कहते हैं, पेज तो नहीं कहते, इसको स्लाइड ही कहते हैं, इसके ऊपर ये अप्लाई होती है जितनी भी इसकी ट्रांजिशन वगैरह है। और इनको अप्लाई करने के बाद हम इसका प्रीव्यू चेक करते हैं। तो इसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पे कोई भी स्लाइड ओपन कर लेंगे या फिर अपनी मर्ज़ी से यहाँ पे कोई भी एडिट कर लें, बना लें। मेरे पास एक पड़ी है, मैं उसको ओपन करना चाहता हूँ। यहाँ पे फाइल में और यहाँ पे मेरे पास पड़ी है ये वाली फाइल, स्लाइड पड़ी है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर नेटवर्किंग की। तो इसके ऊपर हम अप्लाई करते हैं। अगर हम यहाँ पे इसको प्ले करके चेक करते हैं, इसके ऊपर कुछ भी ट्रांजिशन या टाइमिंग मैंने सेट नहीं किया है, तो आपको एक दफ़ा सिंपल प्ले करके दिखाता हूँ। प्ले करने के लिए मैंने पहले भी आप लोगों को बताया था F5 की मदद से जो फंक्शन की है ना F5, उसको क्लिक करने के करने से ये प्ले हो जाएगा, मतलब बड़ी स्क्रीन पे शो हो जाएगा। उसके बाद आप, आप एरो कीज़ का यूज़ करके कीबोर्ड की मदद से इसको आगे भी कर सकते हैं और पीछे भी कर सकते हैं। उसके अलावा माउस के क्लिक से भी आप इसको आगे वाली जो स्लाइड्स हैं वो देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये सिंपल ही है, आगे पीछे मतलब मूव हो रही हैं, इसका आगे कुछ भी नहीं है, स्लाइड्स इतनी है तो एस्केप की मदद से आप बैक आ सकते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि ये जो स्लाइड्स ओपन हो इसमें कुछ अलग से एक डिज़ाइनिंग, मतलब एक अलग से इसमें ट्रांजिशन आए और ख़ूबसूरत ये लगे प्ले होते हुए। इसके लिए क्या करना है, यहाँ पे आप देख रहे हैं ट्रांजिशन टू स्लाइड, इसके लिए यहाँ पे मुख्तलिफ़ जो ट्रांजिशन पड़े हैं आप वो अप्लाई कर सकते हैं। जैसे फर्स्ट में आ रहा है कट का ऑप्शन, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो इस तरह से, और यहाँ पे आप मुख्तलिफ़ अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो काफ़ी सारी ओपन हो जाएंगी आपके सामने। आप कोई भी अच्छा सा लगा सकते हैं यहाँ पे ट्रांजिशन इस तरह से। इसको अब प्ले करके देखेंगे। अब अगर यहाँ पे अप्लाई टू ऑल करें, अप्लाई टू ऑल करेंगे तो ये कितनी भी चार स्लाइड्स हैं इनके ऊपर ये सेम वाला जो है ना ट्रांजिशन ये अप्लाई होगा। मैं यहाँ पे इसको एफ फाइव की मदद से प्ले करते ही इस तरह से ये ट्रांजिशन की मदद से ओपन हुआ है। अगर मैं यहाँ पे एरो कीज़ का यूज़ करता हूँ या माउस से क्लिक करता हूँ तो आगे वाली जो स्लाइड होगी वो सिंपल आई है, क्योंकि मैंने अप्लाई टू ऑल तो किया नहीं था। अब मैं वापस जाता हूँ स्कैप के ऊपर और यहाँ पे जो ये अप्लाई किया था ये वाला, या फिर और किया था हम यहाँ पे चेक बोर्ड ये वाला, ये ट्रांजिशन अप्लाई टू ऑल करते हैं। और यहाँ पे टाइमिंग सेट है, ड्यूरेशन, ये भी आप लोगों को बताता हूँ। अप्लाई टू ऑल करते हैं और इसको चेक करते हैं, एफ फाइव की मदद से प्ले करते हैं और आप देख सकते हैं इस तरह से ट्रांजिशन की मदद से इसको ओपन किया गया। अब यहाँ पे एरो कीज़ और यहाँ फिर माउस की मदद से इसको आप नेक्स्ट कर सकते हैं और जो आगे वाली स्लाइड होगी वो भी इसी तरह ट्रांजिशन से ही ओपन होगी, जो नेक्स्ट स्लाइड होगी वो भी इसी तरह। तो अब बैक जाते हैं एस्केप की मदद से और यहाँ पे इसको बैक कर लिया है। उसके बाद ये तो सारे थे, मतलब इसकी ट्रांजिशन थी। और यहाँ पे आता है ऑप्शन इफ़ेक्ट ऑप्शन। इफ़ेक्ट में क्या होता है? इफ़ेक्ट में ये होता है, जैसे मैंने इसके ऊपर क्लिक किया है तो ये लेफ़्ट से राइट की तरफ मूव हुआ है। अब मैं चाहता हूँ कि ये राइट से लेफ़्ट की तरफ आए, तो यहाँ पे जाते हैं इफ़ेक्ट ऑप्शन और यहाँ पे फ्रॉम टॉप, मतलब ऊपर से नीचे आए, इस तरह से ये भी कर सकते हैं। और यहाँ पे इसको, इसमें सिर्फ दो ही हैं, या तो लेफ़्ट से राइट हो या फिर टॉप से नीचे आए। तो अगर यहाँ पे एक और देखते हैं, ये वाला, ये भी नहीं अच्छा। और यहाँ पे देखते हैं वाइप, ये, ये अप्लाई करते हैं और इसकी जो डायरेक्शन है वो चेंज करते हैं। फ्रॉम राइट, आप राइट से लगाना चाहते हैं तो राइट से आ जाएगा, और यहाँ पे फ्रॉम टॉप ऊपर से नीचे लगाना चाहते हैं तो ये भी आ जाएगा। और इसका ड्यूरेशन, ड्यूरेशन इसकी टाइमिंग होती है, मतलब ये जो इफ़ेक्ट हम इसके ऊपर अप्लाई करते हैं तो वो कितने फास्ट में हो जाते हैं, ये फास्ट में या, या स्लो में, इसको आप सेट कर सकते हैं। ये देखें ये फास्ट में हो गया। अब मैं इसका ड्यूरेशन रखना चाहता हूँ, मैं यहाँ से इसकी टाइमिंग को यहाँ से बढ़ा दूँगा। बढ़ाने के बाद अब जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो वो आहिस्ता से मूव होगा।
अब यहाँ पे इफ़ेक्ट को चेंज करते हैं, यहाँ पे ट्रांजिशन और डोर्स ये अप्लाई करते हैं इसके ऊपर इस तरह से। और इसकी टाइमिंग अगर कम कर कर दी जाए और इसको दोबारा इसके ऊपर अप्लाई किया जाए तो ये फास्ट में हो गया। अब टाइमिंग को इंक्रीज़ किया जाए, इंक्रीज़ करने के बाद दोबारा अप्लाई करते हैं तो ये कितना स्लोली इस तरह से। तो ये टाइमिंग के लिए है कि इसको, और यहाँ पे इफ़ेक्ट ऑप्शन आता है, ये वर्टिकल आप देखना चाहते हैं या हॉरिजेंटल, और हॉरिजेंटल इस तरह से आएगा और वर्टिकल जो था वो इस तरह से आएगा। उसके साथ आप अगर साउंड लगाना चाहते हैं तो साउंड भी लगा सकते हैं। उससे पहले आप लोगों को ये बता दूं, यहाँ पे आता है एडवांस स्लाइड, ये टाइमिंग है। टाइमिंग में क्या होता है, इसकी टाइमिंग सेट करते हैं और अप्लाई टू ऑल, मतलब तमाम स्लाइड्स के ऊपर सेम, अगर अप्लाई टू ऑल करते हैं तो सेम जो टाइमिंग है और इसके साथ जो ट्रांजिशन है वो सारी हर स्लाइड के ऊपर अप्लाई हो जाएगी। उसके अलावा अगर आप इनके ऊपर डिफरेंट टाइम रखना चाहते हैं, ड्यूरेशन और यहाँ पे कुछ भी, तो वो आप डिफरेंट डिफरेंट रख सकते हैं। उसके लिए क्या करना होगा, अप्लाई टू ऑल नहीं करना होगा। तो अब यहाँ पे हम अप्लाई करते हैं, यहाँ पे advance slide on mouse click, मतलब जैसे हम इसको प्ले करते हैं, प्ले करने के बाद आप देख रहे हैं कि इस तरह ये हो गया और जैसे माउस का आगे क्लिक करते हैं तो ये मूव होता है। मैं चाहता हूँ कि मैं माउस से भी क्लिक ना करूँ या एरो कीज़ का भी यूज़ ना करूँ और ये खुद ब खुद एक स्पेसिफिक इसके लिए टाइम सेट करूँ, ताकि मैं इस स्लाइड को मतलब रिप्रेजेंट करता हूँ अगर अपनी क्लास में या किसी के सामने, तो कितनी देर में उसको रिप्रेजेंट कर दूँगा, डिफाइन कर दूँगा, तो जो नेक्स्ट स्लाइड है वो खुद ब खुद ही आ जाए। उसके लिए आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा एडवांस स्लाइड के ऊपर और यहाँ पे ऑन माउस क्लिक जो रहता है यहाँ पे चेक, इसको अनचेक करना और यहाँ पे लगा देना आफ्टर के ऊपर और यहाँ पे इसको अनचेक कर देना है। अनचेक करने के बाद यहाँ पे टाइमिंग सेट करनी है। मैं यहाँ पे टेन सेकेंड कर देता हूँ। टेन सेकेंड करने के बाद ये टेन सेकेंड सेट हो गए और यहाँ पे अप्लाई टू ऑल करते हैं तो अप्लाई टू ऑल हो जाएगा। उससे पहले हम अप्लाई टू ऑल करते हैं, उससे पहले हम यहाँ पे नो साउंड है, इसको साउंड भी लगाएंगे और साथ में एक आपको अच्छी सी presentation दिखाते हैं। यहाँ पे अप्लाई टू ऑल करते हैं तो यहाँ पे ये जो टाइमिंग है ये सेट हो गई है यहाँ पे। और यहाँ पे मैं एक इफ़ेक्ट लगाता हूँ, मैं आप लोगों को वो बताता हूँ वो कौन सा मैं लगाता हूँ, ये वाला रिपल वाला, ये वाला। इसके साथ एक साउंड है वो भी मैं आप लोगों को सेट करके बताता हूँ। इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे ये वाला जो साउंड है ना ये अप्लाई कर सकते हैं। इसमें काफ़ी सारे पड़े हैं, आप चेक कर सकते हैं ये वाले।
ये ये वाला, ये मैं ज़्यादा साउंड यही यूज़ करता हूँ। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो ड्यूरेशन है, मतलब जैसे इसको अप्लाई किया है, इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो टाइमिंग सेट है, ठीक है इसकी। अब मैं इसको अप्लाई टू ऑल करूँगा, अप्लाई टू ऑल करूँगा तो जो इसकी टाइमिंग है, ये ड्यूरेशन भी सेम रहेगा, साउंड भी सेम रहेगा, और ये जो आफ्टर मतलब है ना कितनी देर इसका ड्यूरेशन हो, सॉरी कितनी देर बाद नेक्स्ट स्लाइड आएगी तो वो भी होगा। अब मैं अप्लाई टू ऑल करता हूँ। ऑल करने के बाद अब इसको प्ले करते हैं, एफ फाइव की मदद से इसको प्ले करते हैं। अब मैं ना ही माउस को क्लिक करूँगा ना ही एरो कीज़ का यूज़ करूँगा, सिंपल अब मैं देखूँगा। जैसे मैं यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, मतलब टेन सेकेंड के बाद ये खुद ब खुद मूव हो जाएगी। अब कुछ तो सेकंड गुजर गया ये। अब आप काउंट करें one two three four five six seven eight nine ten, ये टेन सेकेंड का ड्यूरेशन था। इस तरह से अब जो टेन सेकंड के बाद खुद ब खुद आगे स्लाइड हो जाएगी। आप ये ड्यूरेशन, आप ये जो वक्फ है, आप टेन मिनट का भी रख सकते हैं, जितना आप चाहें इसको रख सकते हैं। अब मैं यहाँ पे एस्केप की मदद से बैक आ जाता हूँ। तो दोस्तों ये था आज का लेक्चर ट्रांजिशंस के ऊपर, किस तरह से आप ट्रांजिशंस अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे ये जो प्रीव्यू था, ये भी प्रीव्यू आप चेक कर सकते हैं। इसके ऊपर क्लिक करेंगे, ये प्रीव्यू है जो हम लोगों ने अप्लाई किया था, मतलब इसमें जितना ड्यूरेशन रखा था, जो भी रखा था, वो यहाँ पे आप प्रीव्यू भी देख सकते हैं और यहाँ पे इसको प्ले करके भी देख सकते हैं। तो ये था हमारा आज का लेसन नंबर सिक्स, जिसमें हम लोगों ने Transition tab को स्टडी किया था। तो नेक्स्ट हम जो करेंगे, आपको ये याद रखना होगा ये सिर्फ स्लाइड्स के लिए था। आप ये देख रहे हैं कि इसमें जो टेक्स्ट लिखा हुआ उसके ऊपर तो हमने कुछ अप्लाई किया ही नहीं, सच में इसके ऊपर कुछ भी अप्लाई नहीं किया। ये अप्लाई करने के लिए हम नेक्स्ट करेंगे एनिमेशंस। एनिमेशन को अब आप देख सकते हैं कि ये स्लाइड के ऊपर मैंने यहाँ पे कोई टेक्स्ट अभी सेलेक्ट नहीं किया, इसलिए ये शो नहीं हो रहा है। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये काफ़ी सारे, ये जितने भी हैं ये सारे ऑप्शन शो हो जाएंगे। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टडी करेंगे एनिमेशंस को और वन बाय वन अप्लाई करेंगे। आई होप कि आप लोगों को मेरा आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।